हेलो फ्रेंड इन दिस वीडियो आ विल एक्स्प्लीन हाव वी कन क्यालकुलेंट वेक्टर एड्रेस ओफ गिवन इंटरप्ट इन 8085 माइक्री प्रोसेसर इन 8085 इन 8085 मैंक्री प्रोसेसर हमारे पास फफिव इंटरप्ट होते हैं ओन्चिप वो कौन कौन से ओते हैं INTR are trap rst 5.5 rst 6.5 rst 7.5 यह चिप्स पे अविलिबल होते है this is basically interrupt request तो इसको हम बाद में consider करेंगे पहले हम इनको देखेंगे यहाँ पर इनको हम क्या करते है these all are vectored interrupts why vector interrupts because we can calculate the restart address from the equation from the interrupts itself ठीक है हम क्या कर सकते हैं जो भी हमें restarting का address है जो interrupt हमने apply किया तो हमारा program कहां से restart होगा हम वो calculate कर सकते हैं from the interrupt itself वो कैसे because यहाँ पर यह values दी है trap के case में इसे consider करते हैं as a 4.5 RST 4.5 ठीक suppose जब हम address calculate करेंगे यहाँ पर अगर हमें trap का address चाहिए तो हम क्या करेंगे trap address अगर calculate करना है for trap तो मैं करूंगी 4.5 into 8 फिर इसको हम convert करेंगे इन यह जो value आएगी वो होगी हमारी decimal में तो हमें हमें इसको चाहिए क्या होगा convert करना होगा किसमें hexadecimal में तो हम इसको divide by क्या कर देंगे 16 तो हमें मिल जाएगी hex value तो अगर हम इसको solve करते हैं तो हमें शो करते हैं by hexadecimal तो अब हम इसे hexadecimal में convert करेंगे अगर हम इसे hexadecimal में convert करें तो normal method आपको पता है division का यह two times में जाएगा और what will be the address means कि trap का address क्या होगे 0024 तो अगर हमें general formula लिखना हो तो we can write n into 8 divided by 16 and जो result होगा that will be in hexadecimal ठीक है तो मैं एक और निकालती हूँ RST 5.5 के लिए क्या हो जाएगा RST 5.5 के case में अगर हम यह formula यूज करें तो 5.5 into 8 divided by 16 is equal to यह हमारा होगा 44.0 divided by 16 जब हम इसको calculate करेंगे इस method से तो यह हमारा क्या हैगा 2C 00 H ठीक है 0024 002 C ठीक है दोनों के बीच का difference कितने का है 8 का है ठीक आप व्यासे भी calculate कर सकते हो कि difference ले लो अब RST 6.5 का अगर हम करते हैं 6.5 into 8 divided by 16 यहां निकालते हैं 0 6 जा 48 48 प्लस 4 is 52 divided by 16 तो यहां आएगा हमारा यहां देखोगे दोनों के बीच का difference 8 का है next आपका कौन सा है RST 7.5 ठीक अगर हम इस formula से निकालते हैं 7.5 into 8 divided by 16 विल बी इक्वल टू 8 5 जा 40 की 0 पावर आई 4 8 7 जा 56 और 4 60 डिवादे बाई 16 16 की टेबल में 16 3 जा 48 मीन्स की 3 रिमेंडर इस 12 मीन्स की C 00 बेसिस H ठीक है तो यह हो गया address आइदर आपको एक address बता होना चाहिए फिर आप 8 8 के difference पे लिख लो आइदर अगर कोई भी पूछता है तो उसका address by using this formula you can calculate in instructions के हम address calculate कर सकते हैं in interrupts के that's why these are called vector interrupts ठीक है और अगर हम INTR की बात करें तो INTR की request जब grant होती है तो जो इससे interrupts generate होते हैं वो होते हैं RSTN और यहाँ पर small n की value जो होती है वो 0 to 7 होती है you can calculate the address of these instruction in the same way in next video I will calculate the address for 0 to 7 thank you so much